जितना मर्जी गेम खेल लो, आपका phone बिल्कुल भी हीट अप नहीं होगा। जो लोग गेम खेलते हैं उनके phone में एक प्रॉब्लम तो कॉमन है और वो है हीटिंग इशू। लंबे टाइम तक गेम खेलने से phone काफ़ी ज़्यादा हीट अप हो जाता है, जिसकी वजह से गेम में काफ़ी ज़्यादा लैग देखने को मिलता है थर्मल थ्रॉटलिंग की वजह से। तो अगर आप एक सीरियस गेमर हो तो ये डिवाइस आपके पास होना ही चाहिए। यह है Un1que की तरफ से आने वाला एक mobile Cooler और अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आप जितना देर तक गेम खेलते हो आपका phone बिल्कुल भी हीट अप नहीं होगा। और इसका जो प्राइस है काफ़ी बढ़िया है, लगभग हज़ार बारह सौ रुपये के अंदर ये जो डिवाइस है आपको मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं ये Un1que का mobile Cooler कैसा है, बॉक्स में क्या क्या दिया गया है, क्या क्या फीचर्स है और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो बिना किसी तरीके चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। और अगर आपको इस कूलर को खरीदना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, इसी के साथ साथ आपको कूपन कोड भी देखने को मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप जरूर चेक कीजिएगा। तो आपको कुछ इस तरीके का बॉक्स पैक देखने को मिल जाएगा। सामने की तरफ आप इसका लेआउट देख सकते हो। बॉक्स के साइड में यहाँ पर कुछ की हाईलाइट्स दिया गया है, जैसे कि इसमें आपको थ्री स्पीड कंट्रोल देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको क्विक कूलिंग देखने को मिलता है और टेम्परेचर जो डिस्प्ले है वो आप देख सकते हो। और इसका जो एम आर पी प्रिंटेड है वो है वन फोर नाइन नाइन रुपीज़, लेकिन ये आपको Amazon में लगभग लगभग ग्यारह सौ रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं इसको ओपन और देखते हैं बॉक्स कैसा है। तो आपको कुछ इस तरीके का एक प्लास्टिक बॉक्स देखने को मिलता है। बॉक्स जो है काफ़ी सॉलिड है। तो चलिए खोल लेते हैं इसको। तो बॉक्स के अंदर मिलता है आपको कुछ इस तरीके का कूलर और इसी के साथ एक केबल देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो केबल है ये USB A to type C cable है। तो अभी देख लेते हैं जो कूलर है कैसा है। तो कुछ इस तरीके का डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर में Un1que का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको फैन के लिए वेंट दिया गया है और इसके नीचे मिल जाएगा एक छोटा सा डिस्प्ले जहाँ पर टेम्परेचर शो होता है और एक बटन देखने को मिलता है। और साइड पे भी यहाँ पर एयर वेंट्स देखने को मिलता है जहाँ से जो गर्म हवा है वो निकलेगा। और पीछे यहाँ पर एक हीट सिंक देखने को मिलता है जो कि एल्यूमिनियम का बना हुआ है। और ओवरऑल जो कूलर है अपने आप में एक phone होल्डर है। तो यहाँ पर आप कुछ ऐसे इसको यहाँ पर खींच सकते हो। तो ये कुछ ऐसे यहाँ पर खींच जाता है। तो ऐसे आप phone पे इजीली इसको आप लगा सकते हो। तो मेरे पास यहाँ पर पिक्सल सेवन है और जो भी phone आप यूज़ करोगे पहले आप उसका कवर को उतार लीजिए। तो इसको लगाना काफ़ी सिंपल है, ना आपको कोई ग्लू यूज़ करना होगा ना कुछ भी यूज़ करना होगा। आपको ऊपर की तरफ ऐसे इसको प्लेस करना होगा, उसके बाद नीचे इसको खींच लीजिए और फिर से इसको छोड़ दीजिए। तो phone में ये ईजिली फिट हो जाएगा। और इसके बाद कुछ ऐसे आप कहीं पर भी इसको प्लेस कर सकते हो। तो अभी जो कूलर है आप दो तरीके से इसमें पावर अप कर सकते हो। पहला है कि आपको पहले ये जो यूएसबी टाइप ए है यहाँ पर आपको कोई भी ओटीजी केबल को लगाना होगा कुछ ऐसे। इसके बाद जो टाइप सी पोर्ट है इसको आपको ऐसे लगाना होगा। इसके बाद इसी phone का जो चार्जिंग पोर्ट है इसमें मैं इसको लगा देता हूँ।
और देखिए ये ऑन हो चुका है और ये देखिए कूलिंग करना भी स्टार्ट कर दिया है। लेकिन इससे फ़ोन का जो बैटरी है जल्दी डेड हो जाएगा, तो इसके लिए आप दूसरा एक मेथड यूज़ कर सकते हो। तो आप इसका जो यूएसबी है इसको आप कोई भी पावर बैंक पे लगा दीजिए या फिर कोई भी चार्जर में लगा दीजिए, तो भी ये ईजिली काम कर जाता है। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का आरजीबी फैन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर जो टेम्परेचर है आप डिस्प्ले में देख सकते हो। तो जो बटन है इससे अगर आप एक बार प्रेस करोगे, देखिए एल टू आ गया, उसके बाद एल वन आ गया, उसके बाद ये ऑफ हो गया और फिर से मैं इसको प्रेस करता हूँ तो ये ऑन हो गया और यहाँ पर एल थ्री दिखा रहा है। तो यहाँ पर तीन लेवल यहाँ पर सपोर्टेड है। तो एल थ्री मोड में जो फ़ैन का जो स्पीड है सबसे मैक्सिमम होता है। तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप जो फ़ैन का जो स्पीड है उसको आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और अभी देखिए इसका जो टेम्परेचर है दो डिग्री तक चला चुका है, तो आप समझ सकते हो कि ये कितना पावरफुल है। और यहाँ पर पीछे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉन्डेंसेशन हो रहा है, तो कितना ठंडा हो चुका है आपको यहाँ पर अंदाज़ा हो जाएगा। एकदम फ्रीजिंग पॉइंट के आसपास आ चुका है ये। तो एक्सट्रीम हीट पे आपके फ़ोन को ये जल्दी ही कूल कर देगा। तो ये जो कूलर का बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी लाइट वेट है, तो इजीली आप कहीं पर भी इसको कैरी कर सकते हो। और जब भी आप आपके फ़ोन में लगाते हो तो फ़ोन ज़्यादा बल्कि नहीं रहता है। और इसी के साथ इसका जो लुक है वो भी कमाल का है। यहाँ पर आपको पूरा गेमिंग लुक देखने को मिलता है, आरजीबी फैन के साथ यहाँ पर देखने को मिलता है। और इसका जो फिटिंग है वो भी काफ़ी बढ़िया है, फ़ोन में ईजिली ये लग जाता है और ये आसानी से गिरता भी नहीं है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और एक चीज़ जो इसका क्लिप है इसको ऐसे डिज़ाइन किया गया है, इसकी वजह से पावर बटन या फिर जो वॉल्यूम रॉकर्स है ये दबता नहीं है। तो डिज़ाइन के मामले में ये काफ़ी अच्छा है। इसी के साथ इसका जो कूलिंग स्पीड है काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पर जल्दी आपके फ़ोन को ये ठंडा कर देगा। तो क्योंकि इसमें इनबिल्ट बैटरी देखने को नहीं मिलता, तो आप इसको चार्जर में या फिर कुछ इस तरीके का पावर बैंक में आप लगा सकते हो और लंबे टाइम तक आप गेम खेल सकते हो। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जब भी आप आपके फ़ोन में इसको यूज़ करते हो तो गेम खेलने के टाइम यहाँ पर जो इसका फ़ैन है इसके आसपास आप ब्लॉक ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि यहाँ से जो गर्म हवा है वो निकलता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा कि गेम खेलने के टाइम या फिर जब भी ये चलता है तब इसका जो भी फ़ैन का जो बाहर का एरिया है इसको टच नहीं करना है या फिर ब्लॉक नहीं करना है। तो ओवरऑल Un1que का ये जो कूलर है काफ़ी अच्छा है अपने प्राइस रेंज के हिसाब से। तो अगर आप बहुत टाइम तक गेम खेलते हो या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते हो, that case ये जो डिवाइस है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये कूलर खरीदना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक और कूपन कोड दोनों ही देखने को मिल जाएगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो इस डिवाइस के बारे में तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिएगा। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and good bye.